नमस्कार, यूपी की चुनावी डगर पर चलते हुए इस वक्त हम लोग आ पहुंचे हैं योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण की धरती पे। हम लोग इस वक्त Mathura में हैं। Mathura यानी खड़ी बोली और मीठी बोली दोनों की ज़मीन। यहाँ के तमाम लोग हमारे साथ हैं। यहाँ के चुनावी मुद्दे कुछ अलग हैं। यहाँ चुना किसान आंदोलन का सीधा सीधा असर है यहाँ की ज़मीन पर, और भाजपा और रालोद के बीच सीधी टक्कर है। लेकिन हम लोग यहाँ के कुछ स्थानीय निवासियों के बीच हैं, उनसे जानते हैं कि उनके स्थानीय मुद्दे क्या हैं और इस बार वो क्या करने जा रहे हैं। सर, आपका नाम?
विमल कुमार।
Mathura के लोकल मुद्दे क्या हैं सर?
Mathura का लोकल मुद्दा है विकास, बेरोजगारी, ये कुछ नहीं हो रहा है Mathura में।
आपको लगता है भाजपा ने कुछ नहीं कराया?
कुछ नहीं कराया,
रोजगार, विकास इस नाम पे कुछ भी नहीं हुआ इस सरकार में?
कुछ भी नहीं हुआ इस नाम पर।
तो अब की बार क्या करने जा रहे हो आप?
अब की बार परिवर्तन होगा,
अब की बार कौन?
परिवर्तन होगा।
केवल परिवर्तन। आपका नाम भाई साहब?
सुभाष शर्मा।
आपके इलाके के मुद्दे क्या हैं?
हमारे मुद्दे तो ये हैं, हमारे पहले किसान भाइयों की सुनी जाए, क्योंकि डीएपी के लिए हमारा किसान भाई इतना परेशान रहा है। जो यहाँ का किसान है उनको यहाँ डीएपी नहीं मिल रही है, यहाँ की डीएपी बिक के राजस्थान के लिए जा रही है। भाजपा के यहाँ चेयरमैन होते होते, और जब इन किसानों को डीएपी नहीं मिल रहा, हम चाह रहे हैं कि सरकार का परिवर्तन हो और कुछ अच्छा किसानों के लिए हो।
लेकिन सरकार का दावा है कि किसानों को आसानी से डीएपी मिल रही है और मोदी जी तो कोटेड, इंपोर्टेड, पता नहीं किस किस तरीके के यूरिया की और बात कर रहे हैं।
अरे ज़मीनी स्तर पे कुछ नहीं है। रोजगार वो क्या कहते हैं, उनके प्रोजेक्टों में सारी चीज़ें हैं। किसान के घर जाके देखें, किसान के खेतों में जाके देखें, जब तो उनको पता चले। अब उनको जैसा यहाँ से उनके जो लीडर हैं वो बताते हैं वही प्रोजेक्ट वो रख देते हैं। किसानों को उनको बदलाव चाहिए, क्योंकि किसान बहुत आज की डेट में मजबूर है।
इसको किसकी गलती मानते हैं? योगी जी, मोदी जी की गलती मानते हैं या सिस्टम में अफसरों की गलती मानते हैं?
यहाँ जब ऊपर से सिस्टम ख़राब होगा जब ही तो नीचे वो होगा। जब कोई चीज़ हम ऊपर से भेज रहे हैं, किसानों को नहीं मिल रही है, इस चीज़ का सरकार को पता कराना चाहिए किसानों को, भाइयों को मिल रही है या नहीं मिल रही है। और आप कैसे भी हम परिवर्तन चाह रहे हैं, क्योंकि जब इनको लगेगा परिवर्तन हो रहा है जब ही हमारे किसान खुश होंगे।
आपका नाम सर?
योगेश शर्मा।
ब्रज की धरती को अगली सरकार से क्या चाहिए?
ब्रज की धरती को एक तो सबसे मुख्य मुद्दा जितनी जो महंगाई हुई है, मैं तो सिर्फ इसी पे बोलूँगा कि लोग मुद्दे हम के वो करना ये करें, ये सारी बेकार की बातें हैं। जितनी महंगाई बढ़ी है वो महंगाई कम होनी चाहिए। अब जैसे सिलेंडर है, हज़ार रुपये का हो गया, किसान लोग हैं कहाँ से, भाई मोदी जी ने सिलेंडर दिए वो बात सही है, लेकिन अब मोदी ने सिलेंडर तो दे दिए, लेकिन उसे भरवाने के लिए पैसे, भाई पहले चार सौ रुपये का, अब एक हज़ार का सीधा सीधा। डीजल पेट्रोल है, किसान को डीजल चाहिए, भाई किसान को ट्रैक्टर जब आएगा खेत में, जब डीजल महंगा है तो वो महंगी जुताई भी लेगा। तो हमें ये केवल महंगाई पे ही बोलना चाहता हूँ कि महंगाई कम हो, ठीक है, राम मंदिर बने, और भी कुछ जो भी होना चाहिए वो सब ठीक है, लेकिन सबसे किसान को चाहिए महंगाई कम होनी चाहिए। मेरा तो इतना ही बोलना है।
तो महंगाई, मंदिर मस्जिद भले ही बने, घर का खेत का बजट नहीं बिगड़ना चाहिए, ये भैया का कहना है।
ये, ये जी जी।
भैया आपको क्या लगता है ब्रज के क्या मुख्य मुद्दे हैं?
यहाँ पर ब्रज में सबसे ज़्यादा समस्या है खारे पानी की। ब्रज में सब किसी के घर पे पानी नहीं पहुँच पाता है तो खारे पानी के लिए टंकियाँ बनाना बहुत आवश्यक है, जो कि हमारे विधायक जी नहीं कर पाए हैं पूरे पाँच सालों में। कुछ दो चार छः टंकियाँ बनी हैं, उससे ज़्यादा नहीं। उसके अलावा रोड का मुद्दा अगर अपन लें तो गोवर्धन वाला जो रोड है, Mathura से लेकर के गोवर्धन विधानसभा है अपनी, तो Mathura से लेकर के गोवर्धन जी जो पवित्र स्थल है, दुनिया के संसार से मतलब लोग आते हैं यहाँ, विदेशों से भी आते हैं, तो वो रोड टूटा हुआ है, पिछले पाँच साल से पूरा टूटा हुआ है, अभी तक रोड नहीं बन पाया है। ऐसी कोई सरकार नहीं होगी जो पूरे पाँच साल में एक रोड नहीं बनवा पाए, तो इस वजह से इनकी एंटी इनकम्बेंसी हो रही है, वरना वैसे तो ठीक है योगी बाबा का जो भी है।
अच्छा, योगी बाबा के जो गाने चल रहे हैं, कहा जा रहा है कि यूपी देश में नंबर वन है, तो आपको क्या लग रहा है Mathura है कहीं उसमें?
नहीं, विदेश के हिसाब से अगर अपन देखें तो यूपी का और योगी बाबा का महत्व बड़ा है और हमारी मोदी जी का भी महत्व बढ़ा हुआ है, लेकिन थोड़ा सा विकास में पिछड़ गया है ये, और इसी वजह से थोड़ा सा लोगों में नाराज़गी है।
बाबा आपको क्या लगता है सरकार को और क्या करना चाहिए अभी?
Mathura का मुख्य मुद्दा रोजगार का है। पहले Mathura को रिफाइनरी दी गई इसलिए कि यहाँ के लोकल लोगों को रोजगार मिलेगा, लेकिन आज के दिन में लोकल रोज लोगों का रोजगार बिल्कुल ख़त्म हो गया। यहाँ के नेता रोजगार का मुद्दा उठाते ही नहीं है। मेरा तो सरकार से ये निवेदन है कि वो ये यहाँ के Mathura के रोजगार मुद्दे को देखे और Mathura रिफाइनरी में जो बाहर के भर्ती हो रही हैं उन्हें रोक करके Mathura की भर्ती कराई जाए, जी।
लोकल लोगों को तवज्जो दी जाए। आपकी गाड़ी कहाँ जा रही है साहब?
मैं तो दाना तेजा जा रहा हूँ, पर यहीं रहता हूँ।
अच्छा, यहीं रहते हैं आसपास कहीं?
मैं यहीं सामने ही।
अच्छा, इस इलाके के मुख्य मुद्दे क्या हैं आपकी नज़र में?
यहाँ के मुद्दे तो बहुत हैं साहब, सब विकास प्राधिकरण ने सड़कें भी नहीं बनाई और वो सभासद है, सभासद ने कोई काम नहीं किया,
अच्छा, हम्म। तो यानी मंत्री मंत्री सभासद कोई काम नहीं करा रहे हैं, तो अब की बार क्या हो रहा है यहाँ पे?
कोई काम नहीं करा रहा है। अब की बार तो साहब कहा कहते हैं लोक दल को लाएंगे हम तो।
राष्ट्रीय लोकदल को आप लाएँगे, अखिलेश जी और रालोद का जो गठबंधन है।
हाँ।
आपको क्या लग रहा है इस बार किस किसमें टक्कर है?
भैया राधे-राधे, जय श्री राधे। मैं केवल यही कहना चाहूँगा, टक्कर कर इस समय बसपा से राजकुमार रावत हैं, तिरासी विधानसभा क्षेत्र गोवर्धन से, जो कि जनता के बहुत प्रिय प्रत्याशी हैं।
नहीं नहीं, मैं टक्कर की बात कर रहा हूँ।
और सेकंड नंबर में जो टक्कर है वो रालोद से है। और ये हम सबका क्षेत्र में ये हम अनुभव कर रहे हैं और जो भी हम जहाँ जहाँ जा रहे हैं हमें ये चीज़ मिल रही है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ मैं ये कहना चाहूँगा आपके चैनल के माध्यम से कि कोयलालीपुर, गौशाला करनावल, मदनपुरा, योरा, लाड़पुर, बाद और आपका अगनपुरा, जो कि हमारे ये लोकल गांव हैं, इसमें सबसे बड़ी समस्या जो है वो ये है कि हमारे यहाँ जो गाय हैं, बन गाय जिनको हम बोलते हैं, लगभग एक हज़ार की काउंटिंग में है वो। तो लगभग किसान इतना पस्त हो गया है, मैं आपको बता दूं आपके माध्यम से ये बात आपकी जाएगी, मैं बड़ा आपसे प्रसन्न हूँ इससे आप यहाँ आए हैं। तो उसके माध्यम से किसान इतना पस्त हो गया है, आपको बता दूं कि सुबह और शाम अपनी मेड़ पे ही बैठा हुआ है। आप मौखिक स्थिति भी कर सकते हो मेरे साथ चल के। इतना पस्त है किसान, सरकार में बहुत पस्त हो गया है कि और ये मामला, ये मामला बहुत ही वो है, आज तक कोई उसका निराकरण नहीं हुआ। हम क्षेत्र विधायक जो कायंदा सिंह जी हमारे यहाँ पाँच साल रहे हैं भाजपा सरकार से, हम उनके पास भी इस समस्या को लेके गए, लेकिन वहाँ भी कोई हमारी सुनवाई नहीं हुई। लेकिन इन्हीं चीज़ मैं आपके माध्यम से कह रहा हूँ कि किसान बहुत पस्त है, इतना पस्त है कि आप अगर मौखिक स्थिति करोगे ना तो आप भी ये कहोगे वास्तविकता ये कितनी बड़ी सच्चाई है। आज तक उनका कोई कुछ नहीं हुआ। दूसरे नंबर में आपसे ये कहूँगा, रौची बांगड़ से लेके टाउनशिप जैसे जो ये उधर एरिया हो गया, कोयला, अलीपुर, अलीपुरा, गौशाला, करनावल, मदनपुरा, लाड़पुर, ये इतने हमारे गांव पड़ते हैं, वहाँ तक आप पैदल नहीं चल सकते हो। आपको अगर मेरे पर विश्वास ना हो तो आप थोड़ा चल के देखो, एक किलोमीटर से आगे आप पैदल नहीं चल सकते हो। रात में बड़ी घटनाएं हुई हैं, कई एक्सीडेंट हुए हैं, इतने इतने गड्ढे देखो, इतने इतने गड्ढे हैं रोड में, आप मौके की स्थिति भी कर सकते हो, मैं आपके साथ चल सकता हूँ। मैं बस यही कहना चाहूँगा, सरकार जो भी रहे, हमें तो विकास की आवश्यकता है, विकास करे हमारे लिए, तो हमारी बस केवल यही कामना है। और बाकी युवाओं का रोजगार बढ़े, हम ये केवल आपसे चैनल के माध्यम से कहेंगे।
पाँच साल में एक रोज़गार नहीं मिला है, लड़के पढ़े पढ़े के रोल रहे।
बस राधे-राधे, जय श्री राधे।
दादा हैं यहाँ पे हमारे साथ, बहुत नाराज हैं सरकार से और कार से पहले आए थे, अभी दोबारा हमारे पास फिर से आ गए। जी बोलिए।
थोड़ा सा आप ने कहा चलें, जब मैं तो आपको दिखवाऊँ और बुलवाऊँ।
तो, तो आप आप दस मिनट दीजिए और वो आप दिखा रहे हैं, एक बार दिखा दीजिएगा, सामने देखिए रोड बन रही है उधर, बिल्कुल सब उधर उधर है सब कुछ।
वो नहीं आपको दिखाऊं मैं इधर मुड़ते।
बन रही है जाके, वो भी बनी नहीं है।
अरे बीस साल अभी क्या कहते चालीस साल बाद।
चालीस साल।
तो 40 साल बाद पहली बार ये सड़क बन रही है।
और बनी हुई नहीं है अभी, टेंट सब कुछ हो चुका है, आधा काम रुक चुका है।
वहाँ अब राम राम कह के यहाँ का नंबर ले लिया। आप देख लो आगे देखो नालियों में कितना खांचा बढ़ रहा है, कितने मच्छर हैं।
बरसातों के टाइम पर मैं यहाँ पंद्रह साल से रह रहा हूँ लगातार।
आप आप देखिए
बरसातों के टाइम पर लोग यहाँ पर मतलब अपने घर से बाहर नहीं निकल सकते, ये स्थिति है यहाँ पर।
निकल नहीं सकते,
मतलब कंप्लेन कर चुके, पार्षद को बोल चुके, मेयर को बोल चुके, विधायक जी को भी बोल चुके, पर कोई आश्वासन हमें नहीं मिला। और हमारी नहीं, ये आधी इस क्षेत्र की कॉलोनी की समस्या है, लगभग सारे लोगों की बरसातों के टाइम पे सबका यही है।
कहीं भी चले जाओ सब सब जगह समय से यही हाल है। और आप आगे देखिए थोड़ा सा,
हाँ, बस आपके साथ चलते हैं थोड़ी देर में हम लोग।
मैं गाड़ी मोड़ के
युवाओं के क्या मुद्दे हैं आपके इलाके में?
युवाओं के क्या, मैं राजेश शर्मा और परशुराम स्वाभिमान सेना का जिलाध्यक्ष हूँ ब्राह्मण समाज से। और ब्राह्मण समाज का एक ही मुद्दा है कि ब्राह्मणों के हित में आज तक किसी पार्टी ने कोई काम नहीं किया। परशुराम स्वाभिमान सेना एक ही बात कहना चाहती है, भगवान परशुराम के नाम से हमारे Mathura में डेम्पियन नगर में एक चौक बनाया गया है, तो एक परशुराम स्वाभिमान सेना का या परशुराम चौक के हिसाब से परशुराम सभागार होना चाहिए। अभी एक मुद्दा उठा था कि संजीव बालियान जी ने ब्राह्मणवाद मुर्दाबाद के नारे लगवाए थे मेरठ में, तो ब्राह्मणों में हमारे Mathura में बहुत बड़ा आक्रोश है।
अच्छा,
तो हम तो यही निवेदन करेंगे कि संजीव बालियान जी को एक तो माफ़ी मांगनी चाहिए ब्राह्मण ब्राह्मणों से। ब्राह्मण हित में जो काम करेगा युवा और ब्राह्मण उसके साथ रहेंगे, ये मेन चीज़ है Mathura में।
और श्रीकांत ने तो इतना किया है कि यहाँ लोगों को बिजली पे
तो भाजपा के केंद्रीय मंत्री हैं संजीव बालियान, उनको लेके यहाँ पे नाराजगी है।
ये ये युवा हैं यहाँ पे
दूसरा, अखिलेश यादव जी ने कहा है कि भाई योगी जी ने परशुराम जयंती की छुट्टी बंद करा दी थी, हम दोबारा उसे शुरू कराएंगे, तो इसको कितना समर्थन कर रही है आपकी?
जो ब्राह्मण हित में काम करेगा युवा और ब्राह्मण समाज उसके साथ रहेगा, चाहे वो अखिलेश यादव करें, चाहे बाबा योगी करें, चाहे बहन कुमारी मायावती करें। जो ब्राह्मण हित में काम करेगा ब्राह्मण उसके साथ रहेंगे, युवा उसके साथ रहेंगे।
आपको क्या लग रहा है ब्रज में किसकी हवा बह रही है इस बार?
ये तो ब्रज है, इसमें तो हवाएं तरह तरह की चलती हैं, हवा तो किसी एक की तो नहीं होती। और ये तो समय सही है, तो समय बताएगा कि किसकी हवा चली। जिसकी आंधी आएगी चार दिन बाद सब मालूम पड़ जाएगा किसकी हवा चल रही है।
सब किया, अभी कोई
बात ठीक है, ये भगवान कृष्ण की भूमि है और भगवान के लिए सब बराबर होते हैं, जैसा कि ये बात कर रहे हैं। आपको क्या लगता है आपके स्थानीय मुद्दे क्या हैं और मौजूदा जो आपके विधायक जी हैं वो उस उनसे कितना संतुष्ट हैं आप?
विधायक जी मौजूदा से तो बिल्कुल भी संतुष्ट नहीं है हम।
कोई वजह इसकी नाराजगी की?
उन्होंने कभी अपने क्षेत्र को नहीं देखा, कभी दोबारा आके कोई काम नहीं किया। उनको शायद अपने क्षेत्र के गांव नहीं पता कि मेरे क्षेत्र में कितने गांव हैं। उनको किसी रास्ते का तो मालूम होना ही मुश्किल है, जिसको गांव नहीं पता उसको क्षेत्र के रास्ता क्या पता रहेगी कैसे है।
वहाँ तो रिफाइनरी लूट के खाई है।
आप युवा हैं, इस क्षेत्र में युवाओं के क्या मुद्दे हैं?
नौकरियों के लिए नौकरी मेन तो नौकरी है इस समय और ये क्या रोज़गार एम्प्लॉयमेंट सब बहुत कम हो चुका है इस समय।
और आप पढ़ रहे हैं अभी?
हाँ जी बीटेक कर रहे हैं हम।
बीटेक कर रहे हैं, तो आप ऑनलाइन क्लास चल रही होंगी, कैसी कट रही पिछले दो साल से?
जी। ऑनलाइन चल रही है अभी बिल्कुल। दो साल से बहुत बेकार कॉलेज खोलने पे नहीं आ रहे हमारी लाइफ <clears throat> मतलब ये मान लीजिए कुछ एग्ज़ाम वगैरह सब ऑनलाइन ही हो रहे हैं आजकल तो कुछ समझ में नहीं आता कुछ ऑनलाइन क्लासेस में कुछ समझ में आ, आ, आ नहीं रहा है और पेपर भी ऑनलाइन करवा रहे हैं कॉलेज का अभी खोलने के नाम भी नहीं ले रहे हैं पता नहीं क्या हो रहा है। पढ़ाई का बिल्कुल बहुत लॉस हो रहा है हमारा।
बच्चों की लाइफ डूबती जा रही है।
लाइफ।
मतलब अभी प्रेजेंट विधायक जी की बात कर रहे तो हमारे इतने अच्छे विधायक जी और युवाओं के लिए इस क्षेत्र में काम करने वाले, जब भाजपा ने उन्हीं की टिकट काट दी तो और भाजपा से क्या कोई उम्मीद कर सकता है? क्या तो ये अब विधायक जी तो सबके एकदम किसी से कोई मतलब ही नहीं, ना कोई विरोध में ना कोई कुछ नहीं, लेकिन अब भाजपा से यही है कि अब इतने अच्छे होने के बावजूद विधायक की टिकट काटी जा सकती तो क्या और क्या कह सकते हैं उसके बारे में।
युवाओं के मुद्दे में जानना चाह रहा हूँ, यूथ क्या चाहता है सरकार से?
यूथ एक तो नौकरियाँ नौकरी और जो भर्तियाँ निकलती हैं दो साल से भर्ती नहीं निकली है यूथ के लिए आर्मी के लिए परेशान है। दो साल उनकी एज बढ़ गई है तेईस साल हो गई है। या तो उनकी दो साल एज कम करी जाए जिससे कि उनको आगे बढ़ने का मौका मिले और पेपर और वैकेंसी निकले यूथ के लिए आगे बढ़ने के लिए। एग्ज़ाम कैंसिल हो रहे हैं और ऑनलाइन जो पढ़ाई हो रही है उसमें अच्छे से ध्यान नहीं दिया जा रहा है।
तो बेरोजगारी है कहीं ना कहीं बड़ा मुद्दा। यहाँ पे अगर आप देख रहे हैं तो युवा नाराज हैं, बता रहे हैं कि दो साल से भर्तियाँ नहीं निकली हैं, कई सारी भर्तियाँ पेंडिंग हैं। सरकार या सरकार का कोई नुमाइंदा या कोई प्रभावशाली आदमी जो हमारी बात सुन रहा हो तो इस बात पे ध्यान दे। ये केवल Mathura की बात नहीं, मुझे लगता है पूरे प्रदेश का मुद्दा है। और और भी हम कुछ लोगों से बात करने की कोशिश करते हैं यहाँ पे। बाबूजी नमस्कार, आपको क्या लगता है आपके इलाके के बड़े मुद्दे क्या हैं इस वक्त?
मेरे इलाके के
जी
आप सभी जितने भी समाज होते हैं, समाज में जो सबसे बड़े मुद्दे होते हैं वो होते हैं स्वास्थ्य, सड़कें, रोज़गार, महँगाई और इसके अलावा जीवन जीने के लिए जो भी आवश्यक आवश्यकताएँ हैं वो लोगों की पूरी हों, ये उसके मुख्य मुद्दे होते हैं।
जी। इस सरकार में क्या क्या मिला बाबूजी?
जी।
बाबूजी इस सरकार में क्या क्या मिला है?
इस सरकार में जैसा सरकारें और करती रही हैं पिछले सरकार, उस सरकार से इस सरकार में ज़्यादा बेहतर हुआ है।
अच्छा, कुछ काम हुआ है
हाँ, कुछ काम नहीं, जो भी काम सरकार के स्तर से होने होते हैं वो पहले से ज़्यादा बेहतर उस स्तर पर हुए हैं।
जी, यानी BJP दूसरे दलों से बेटर है कुल मिला के।
हाँ, वर्तमान में तो ऐसा लगता है कि BJP अभी तक जो हुआ है वो पिछले सरकारों से ज़्यादा बेहतर थी।
तो अब की बार आपको क्या लग रहा है? आप बुजुर्ग बुजुर्ग भी हैं, उम्र अनुभवी भी हैं, इस ब्रज में किसकी हवा बह रही है?
हवा तो जब लाइन में लगा होता है ना आदमी, तब तक बह जाती है, कोई पता नहीं होता है।
जी। तो कुल मिला के मतदान के वक्त तक लोगों का मिजाज बदल जाता है।
बदलता रहता है।
मैं बलदेव विधानसभा क्षेत्र हूँ सर।
अच्छा, तो आपके विधानसभा क्षेत्र के क्या मुद्दे हैं?
हाँ जी सर। सर हमारी विधानसभा क्षेत्र के तो आप मुद्दे देख भी रहे हैं क्योंकि कुछ दो तीन महीने पहले हमारे गांव में वो चला था एक महामारी उसमें बारह तेरह हमने नौ नवयुवकों को भी खो दिया था।
जी। हम्म। महामारी क्या थी भाई?
महामारी थी वो था डेंगू।
अच्छा, डेंगू में।
डेंगू तो हमने अपने विधायक जी को पूरे दिन कॉल किया।
हम्म।
कॉल करने के बाद वो शाम को तीन बजे पहुँचे तो हमने उनसे अपने कहा कि भैया हमारे यहाँ पे बच्चों की डेथ हो रही है, कुछ हमारे लिए बीमारी में कुछ राहत के लिए दवाई वगैरह छिड़काव के लिए वो कुछ कराओ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो विधायक जी ने डायरेक्ट ही जाते बोला अपना कोई दूसरा प्रतिनिधि चुन लेना, मेरे बस का नहीं है, और इतना बोल करके तुरंत रिटर्न आ गए।
हम्म। अच्छा,
सर हम भी अपने विधायक जी से बहुत नाराज़ थे। अब भी
तो विधायक विधायक इस टाइम कौन है आपके मौजूदा विधायक?
जी जी हमारे यहाँ पूर्ण प्रकाश जी हैं।
पूरन प्रकाश।
हाँ जी।
अच्छा, किसान आंदोलन का कितना असर है आपकी तरफ? किसान कितने नाराज हैं सरकार से?
सर किसान तो पूरे ही नाराज़ हैं, किसान तो मैं भी किसान हूँ सर।
हम्म।
अब इस टाइम तो डीएपी लेने के लिए मैं इतना परेशान रहा कि डीएपी मिली नहीं, बिना डीएपी के मेरे को खेत बेचना पड़ा अपना, इतने नाराज़ हैं। तो बताओ जो वो कह रहे थे किसान की हम आय दूनी करेंगे, दूनी की तो बात छोड़ो, कुछ भी नहीं मिला है हमको किसान में।
लेकिन सरकार की जो टाइमलाइन थी ना, वो तो पूरी हो गई। मोदी जी ने कहा था कि 2022 ये साल शुरू हो गया है, इस साल के अंत तक आप लोगों की आय दोगुनी हो जाएगी। कितने आसार लग रहे हैं इसके?
सर हमको तो कुछ नहीं लग रहा है कि दोगुनी हो जाएगी, हमको तो यही लग रहा है कि कुछ होने वाला तो नहीं है, बस ये खाली झांसेबाजी देने की बात है, झांसेबाजी दे रहे हैं।
तो ये थे Mathura के लोग। आपने सुना सबकी सरकार के बारे में अलग अलग राय है। कुछ का मानना है कि योगी सरकार ने दूसरी सरकारों के मुकाबले बहुत बेहतर काम किया है। बाकी लोग मान रहे हैं कि सरकार ने उतना काम नहीं किया जितना करना चाहिए था। बेरोजगारी, महंगाई, इस तरीके के कई मुद्दे हैं जिनको लेके लोगों में आक्रोश है। आगे भी हम आपको ब्रज का मूड बताते रहेंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ।
और देश दुनिया की तमाम ताजा तरीन खबरों के लिए आज ही गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल करें हमारा तेजी से उभरता न्यूज ऐप DailyInsider.